अस्सलाम वालेकुम जी students and friends, how are you? Hope so you all are fine. आपको पिछली जो वीडियो थी उसमें बताया था कि नेक्स्ट जो हमने वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड करना है वो मार्क्स के हवाले है, कार्ल मार्क्स के हवाले से, जिनके जिनकी थ्योरी जो है वो जेन ऑस्टन ने मार्क्स की थ्योरी देने से पहले ही प्रेजेंट कर दी थी। अच्छा जी, पहले हम ये देख लेते हैं कि कार्ल मार्क्स हैं कौन। कार्ल मार्क्स जो है वो 1818 में उनकी बर्थ हुई और 83 में उनकी डेथ हुई है। और कार्ल मार्क्स जो है वो एक ग्रेट स्कॉलर थे और इकोनॉमिस्ट थे और उन्होंने जो अपना फर्स्ट वॉल्यूम लिखा था, first volume of his treatise, वो था, उसका नाम था दास कैपिटल। और उसमें उन्होंने थ्योरी पेश की थी, थ्योरी ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी। और ये जो है एक्चुअली बेस कर रही थी criticism of the capitalistic system. अब कैपिटलिस्टिक सिस्टम तो सबको ही पता है कि जो अपर क्लास होती है या जो आप ये कह सकते हैं कि जो बोर्जियस क्लास है, अमीर तबका है जो, उसके हाथ में सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है जी। यानी जो गरीबों की या वर्कर्स की जो उजरत होती है वो सारी की सारी उनके हाथ में होती है और वो जितना चाहते हैं लेबर से काम करवा लेते हैं और जितनी उनकी मर्ज़ी होती है उतनी जो है वो उनको उजरत देते हैं। अब जो मार्क्स का जो व्यू है नेक्स्ट पॉइंट में, ये तकरीबन आठ नौ पॉइंट हैं, इनको हम डिस्कस करते हैं। ये अगर ऐसा कोई मार्क्स के हवाले से क्वेश्चन आता है तो आप उसको ऐड कर सकते हैं। और जो प्रीवियस जो हमने वीडियो देखी है उसमें वो जो है ना आपका एक मास्टर क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। मास्टर क्वेश्चन होने का मतलब ये है कि अगर पेपर में ऐसा कोई क्वेश्चन है जो जिसको हैंडल करना आपके लिए मुश्किल है और आपको समझ नहीं आ रही है, यानी क्योंकि जो पेपर में जो लैंग्वेज होती है ना वो ज़रा घुमा फिरा कर दी होती है, टोटल जो कॉलोक्वियल लैंग्वेज है उसको यूज़ नहीं किया जाता और अक्सर बच्चों को सवाल समझ नहीं भी आता। तो उस को मद्देनज़र रखते हुए आप जो प्रीवियस जो मेरी वीडियो है उसको लाजमी देखिएगा, उसमें वो तकरीबन एक तरह से मास्टर क्वेश्चन है, आप उसको भी सारा अगर लिख देते हैं ना, उसमें से भी चंद एक पॉइंट चुन कर और कार्ल मार्क्स को भी किसी एक पैरा में डिफ, डिफाइन कर देते हैं तो आपके लिए जो है ना बहुत इजी हो जाएगा अटैम्प्ट करना आपका आंसर। तो मार्क्स का जो व्यू है कार्ल मार्क्स का, उसको हम देख रहे थे, वो ये कहते हैं कि remuneration of labour should be fixed, यानी जो लेबर की जो उजरत है, ठीक है, रेम्यूनरेशन का मतलब होता है उजरत, कि जो वो काम कर रहे हैं उसकी जो उजरत है वो फिक्स होनी चाहिए according to the price of the commodities. ठीक है, जो चीज़ों की कमोडिटी होता है, चीज़ों की जो प्राइस होती है उसको फिक्स कर दिया जाए, उसके मुताबिक जो है उनकी जो उजरत है उसको फिक्स कर दिया जाए। लेकिन जो कैपिटलिस्टिक सिस्टम है उसमें ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो कैपिटलिस्ट होते हैं ना उनका ये व्यू होता है या वो ये चाहते हैं हमेशा कि वो हमेशा ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट जो है ना गेन करें, जो दूसरे वर्कर्स हैं उनसे ज़्यादा बढ़कर उनका प्रॉफिट होना चाहिए। तो ये जो चीज़ थी ना, ये बड़ी जो है ना ख़राब चीज़ थी जो लोअर क्लास थी, ठीक है, जो वर्किंग क्लास थी उनके लिए बहुत बड़ा एक मसला था। यानी अमीर अमीर तरीन होता जाता है और गरीब गरीब तर होता जाता है, इस चीज़ में ये थी। तो मार्क्स जो हैं वो इस थ्योरी के टोटल खिलाफ़ हैं, कैपिटलिस्टिक और जो लोअर क्लास है ना, वर्किंग क्लास का जो उस टाइम सिस्टम चल रहा था उसके बिल्कुल ख़िलाफ़ हैं। तो आज अभी भी ऐसा ही चल रहा है। अगर इसको जो मार्क्स की थ्योरी है इसको फॉलो किया जाए तो ज़रूर जो है चेंज आएगा, लेकिन अगर कोई फॉलो करे तो। अब जो मार्क्स ने इसकी जो रेमेडी दी है उसने कहा कि total abolition of private property, जो इन लोगों की प्राइवेट प्रॉपर्टी है उसका मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा कर देना चाहिए, क्योंकि जब आम लोगों के अंडर में चीज़ें आ जाती हैं तो फिर वो अपने हिसाब से हर रेट लगाते हैं। जैसे अभी भी आप देख लें कि क्या कंडीशंस चल रही हैं कि हर बंदे की जिस शॉप पर हम जाते हैं ना उसका अपना ही रेट होता है, कोई फ़िक्स रेट नहीं है। जो गलियों में लोग बेचने आते हैं उनके अपने रेट होते हैं, शॉप्स पर लोगों के अपने हैं, मंडी में जाओ तो वहाँ लोगों के अपने रेट्स हैं। यानी हर लिहाज से जो है ना एक आप ये कह सकते हैं कि मुश्किल है कि प्राइवेट लोगों की चीज़ें हैं अपनी और वो अपने हिसाब से हर चीज़ का रेट लगाते हैं कि जो लोअर क्लास है या जो वर्किंग क्लास है उसके लिए उन चीज़ों को ख़रीदना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो मार्क्स की इस थ्योरी से जो है ना इन्फ्लुएंस, ये जो फ़िलासफ़ी थी मार्क्स थी, किन किन लोगों को इस फ़िलासफ़ी ने इन्फ्लुएंस किया है। सबसे पहले तो जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, ये एक नंबर ऑफ जो है ना लोग हैं जिन्होंने मार्क्स की फ़िलासफ़ी को किया है, फॉलो किया है। जैसे आपने रेमंड विलियम को भी देखा था, उसने उसने भी ये थ्योरी, इस थ्योरी को ही फॉलो करते हुए अपना वर्क लिखा था। उसका एक टॉपिक था, हमने पार्ट टू में पढ़ा है वो। तो जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ये भी जो है बहुत ही पाए के एक राइटर हैं, इन्होंने भी बहुत अच्छे अच्छे से प्लेस लिखे हैं और इन्होंने मार्क्स की ये जो फ़िलासफ़ी है इसको फॉलो किया है। लेकिन जो जेन ऑस्टन हैं, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ तो बाद में आने वाले हैं ना, लेकिन जो जेन ऑस्टन है इन्होंने अपने नॉवेल्स में मार्क्स के आने से पहले ही इसको प्रेजेंट कर दिया था।
अब देखिए ना कि 1818 में कार्ल मार्क्स आ रहे हैं और 1817 में जेन ऑस्टन की डेथ है, ठीक है जी। Before a year she was died. तो अपीयर्ड मच बिफोर मार्क्स, ठीक है। जेन ऑस्टन जो है पहले ही मौजूद थी, सामने थी, अपीयर थी इस हवाले से, और वो जो है कॉन्शियस थी ऑफ द क्लास डिस्टिंक्शंस, कि जो क्लास का जो एक डिस्टिंक्शन है ना, एक तजाद या एक आप कह सकते हैं कि डिफरेंस था, उसके बारे में बड़ी कॉन्शियस थी। तो उन्होंने आ, क्या इसके ख़िलाफ़ गई वो, ठीक है। ये जो राइज सोसाइटी में हालात थे, कंडीशंस थी उनके, और जो एविल कॉन्सिक्वेंसेस थे इसके, ठीक है, बुरे नताइज फिर, ठीक है, यानी ऐसा होता है तो फिर बुरे नताइज होते हैं ना। नतीजा ये निकलता है कि गरीब बेचारा मज़ीद ही गरीब हो जाता है, उसके हाथ तो कुछ भी नहीं आता, वो तो सारा सारा दिन मेहनत भी करता रहता है, उसके बाद भी उसके पास यानी कुछ भी नहीं आता। तो आगे हम देखते हैं कि एटीट्यूड टुवर्ड्स क्लास डिवीजन्स, ठीक है, जेन ऑस्टन का क्लास डिवीजन्स की तरफ एटीट्यूड कैसा था। अब इस नॉवल को तो हम देखते हैं ना, प्राइड एंड प्रेजुडिस, इसमें जो जेन बेनेट है और दूसरी एलिजाबेथ बेनेट है, अब इनके साथ क्या हो रहा था जब बिंगले की सिस्टर ने जेन की तरफ लिखा था लेटर के he will not marry her, वो उसके साथ शादी नहीं करेगा। क्यों? इसकी वजह ये थी कि जो बिंगले फैमिली है वो एक बॉर्जियस क्लास अमीर लोग थे, और उसकी वजह यही थी कि वो जो है अमीर लोग हैं, इनके मैनर्स कुछ और हैं, जेन और जो बेनेट फैमिली है इस, इसके पास मैनर्स नहीं है, ठीक है। दोनों थी तो बुरी नहीं, जेन भी बहुत खूबसूरत थी और एलिजाबेथ इंटेलेक्चुअली बहुत खूबसूरत अच्छी थी। Nothing wrong with them but Bingley sisters have insulting attitude because of lower class origin, ठीक है जी। जो बेनेट फैमिली है उनका लोअर स्टैंडर्ड था, मिडिल क्लास से बिलोंग करती थी, उनसे बिंगले फैमिली से लोअर क्लास थी, जिसकी वजह से उनका एटीट्यूड उनके साथ इंसल्टिंग था। और दूसरी जो मेन चीज़ थी इस नॉवल में हमने देखी है, manners and breedings were important as Bennet family's lack of breeding. यानी देखें ना कि मैनर्स और ब्रीडिंग जो है ना वो बहुत ज़्यादा कंसीडरेबल थे, ठीक है, और इम्पोर्टेंस थी उस इन चीज़ों की, मैनर्स की और ब्रीडिंग की अपर क्लास के सर्कल में। अपर क्लास का सर्कल जो है ना वो कहते हैं कि जो अमीर लोग होते हैं वो बड़े तमीज़दार होते हैं, उनके अंदर ये ये चीज़ें होती हैं, और जो है ना यही मेजर जो चीज़ें थी जेन बिंगले और एलिजाबेथ और डार्सी के बीच में एक हर्डल हर्डल बन रही थी, ठीक है। ये मेजर जो चीज़ें थी इनके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम कर रही थी। अब जो डार्सी की ना एक आंट थी कैथरीन डी बॉर्फ, ये जो है ना इनका भी बड़ा ह्यूमिलिएटिंग इंसल्टिंग जो एक एटीट्यूड होता था बेनेट फैमिली की तरफ के।
बहुत ही ज़्यादा डिस्कस्टिंग जो है ना उनके साथ बिहेव करती थी। तो उनकी पर्सनैलिटी का जो है ना ये एक ऑब्सेशन था विद सेल्फ इम्पोर्टेंस, यानी अपने आप को बड़ी इम्पोर्टेंस देनी है, ठीक है। अपर क्लास में ये चीज़ बड़ी होती है, हम तो बड़े, ये तो वो, लेकिन जो है बराबर हैं सब, इक्वालिटी की बात की थी कार्ल मार्क्स ने कि जो है जनाब ऐसा नहीं होना चाहिए जो कुछ हो रहा है। तो ये इसी वजह से अपोज करती है, अगेंस्ट जाती है आंट के, जनाब जो बिंगले है इसकी शादी जेन से नहीं होगी। और दूसरी बात ये कि जो है ना डार्सी की जो आंट होती है वो ये चाहती है कि अपनी बेटी उसके साथ जो है ना ब्याह दे, तो ये प्रॉब्लम था। फिर जो डार्सी की जो आंट, ये हमने देख लिया, यानी इक्वल स्टेटस की, यानी उसका ये कहना था कि जो मैरिज है वो इक्वल फैमिलीज़ के बीच में, यानी इक्वल स्टेटस की फैमिलीज़ के बीच होनी चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। जेन ऑस्टन का जो प्रोटेस्ट था अगेंस्ट दिस एटीट्यूड, ठीक है, उसने बड़ा प्रोटेस्ट किया। उसने कहा कि she was class consciousness थी उसके अंदर, ठीक है। उसने ये चीज़ शो की है कि क्लास कॉन्शियसनेस करप्ट्स मैन, एक इंसान को बड़ा करप्ट कर देती है, बड़ा घटिया तरीन मीन बना देती है कि जनाब सब लोग तो इंसान है ना, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। अपर क्लास वाले वो भी इंसान है, वो भी हड्डियों और गोश्त के ही बने हैं, तो जो लोअर क्लास वाले हैं वो भी वैसे ही हैं, बस फ़र्क इतना है कि वो अमीर हैं और ये गरीब हैं, उनके पास पैसा बहुत है और इनके पास नहीं है, उनके पास प्रॉपर्टी है इनके पास नहीं है, ये उनके अंडर रहकर काम कर रहे हैं। तो ये जो है ना, और ये कि मीन बना देती है। और class division is an we can say insult to humanity, ठीक है, यानी कि ये ना एक इंसानियत की इंसल्ट है, ठीक है। चीज़ों का तो कुछ नहीं, पैसा दौलत तो हाथ की मैल होती है, कल को एक अमीर के पास होगा और अगले दिन जो है वो किसी गरीब के पास चला जाएगा, तो फिर क्या हो गया, तो बराबरी आ गई ना। तो डीह्यूमनाइजिंग जो इफ़ेक्ट्स थे उनको जेन ऑस्टन ने रिप्रेजेंट किया और उसने ख़त यानी ये रियलिटी, इस रियलिस्टिकली इस रियलिटी को दिखाकर उसने इस चीज़ को ख़त्म करने की कोशिश की है। तो ये जो है ना हमने इसी तरह देखा कि Jane Austen deals with the lower middle class, ठीक है, वो उस अपनी ना जेंट्री जो उसके हैं लोग अपनी नॉवल के अंदर जो सिलेक्ट करती है वो लोअर जो वर्किंग क्लास होते हैं लोअर क्लास से वो एक्सक्लूड करती है। तो कहती है इस चीज़ को ख़त्म करना चाहिए। तो जनाब ये था आज का टॉपिक हमारा, होप सो कि आपको बहुत अच्छे से समझ आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को लर्निंग साइट। साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए ताकि आपको हर आने वाला न्यू लेक्चर आपका नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल जाया करे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।